ह्यूसें हुए दोस्तों, स्वागत है आपका केबी इलेक्ट्रिकल मेंटेनिंस चैनल पर दोस्तों आध जो हम वीडियो लेके आये हैं उसमें हम जाने कि जो सबस्चेशन होता है उसमें किस-क petroleum की जिरूदत होती है और उनकी working क्या होती है दोस्तों यह सबस्टेशन है कोई government संस्टा का सबस्टेशन नहीं है यह private company का सबस्टेशन है और इसके सपलाई है वह उसके employees जो quarter में रहते हैं उन्हीं के लिए प्रॉवाइट की जाती है तो यह कोई ज्यादा बड़ा सबस्टेशन नहीं है छोटा सबस्टेशन है और इसी क कोई भी वीडियो अफ्लोट करें उसका नोटिपिकेशन आपके पास आजए तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि यह सब्सक्राइशन है वो कैसे बर्थ करता है अग्रज देखिए दोस्तों यह हमारा सबह्सक्राइशन और इसमें जो कॉम्पोलन लगए सबसे पहले जो component है वो हमारा 11 KV का H T incomeर है यहाँ पर जो हमारी government से जो supply आती है ग्याराजर बुल्ट वो हमारी इसमें आती है और इसके बाद जो है हमारी supply वो transformer में जाती है तो यह panel को हम यहां से on up करते हैं यह on up सुचे सका यहां से on up करते हैं और यह हमारा transformer जो हमारे Panel है उससे transformer में supply आ रही है यह देखके यह हमारा जो transformer में वो dry type transformer है हाँ पर oil time transfermer का यूज नहीं हुआ है और यह हमारे Red District है जो यह एर्थिंग की हैं जो transformer की एर्थिंगे है और इसमें जो हमारा यह ठार्मिनल Economics दिखाई दे रहा है यह देखे यह हमारा कुल संपना के लिए इसमें जो हमारे सेकंडरी की आउटपुटमर की लिए यहांसे चारroso चालिस बोल्ट की ऐला वाई हैं हम भी हमारे हमारे जो बा TikTok कि होल्य कि आहूंतों ही हममारे यहां रहा आती भी आती है हुए है combination future और सबसे पहले जो हमारी टांस पार्मर से जो आउटपुट सप्लाई आ रही है वह हमारी इनकवर में आती है यहाँ पर जो 440 वोल्ट के इनकमर है यह देखें यह इनकमर बन है एल्टी का इनकमर है इसमें पहले हमारे जो दो केवल आ रही है तो एक केवल हमारी इस इनकवर में आ रही है और दूसरी केवल जो है वह हमारे दूसरे नमर इनकवर में आ फ्यूज सुच उनमें इस तरह से हम connection ले लेते हैं बसवार से और फिर जो combination सुच हैं उसमें हमारे सभी में fuse लगे हुए होते हैं और fuse के बाद हमारा लोड जुड़ा होता है देखिए हमारे 200 MPR का fuse लगा हुआ है इसमें हमने एक हाने बस वार शर्ट ली हुई हैं और इसके बाद जो हमारे यहां पर फ्यूज लगे हुए हैं और फ्यूज के बाद जो है हमारी लोड के लिए लाएं जा रही है अगर लोड पर हमारी और लोड इंग रडि मिया wrct होता है तो हमारे जो फ्यूज थे हो gaan जल जाते हैं तो हमें जब उसको maintain करके दोवारा सफलाई कोन करते हैं यह भी हमारा 200 एंपिर का फ्यूच लगा है और इसमें भी हमारे फ्यूच लगे हूं और जो किभी बंध है और यह हमार्वannel सबस्टेशन की सपलाई है यह जो हमारा सबस्टेशन इसमें इसमें जो सपलाई है उसके लिए और यह हमारा करें यूरि यह मारा में ने केपस्टर बैंक और ये हमारा जो है गैपस्टर बैंक लगा हुआ है जो हमारा प्लेस्टो मेंटेन करकी रखता है और इसके साथ ही जो हमारा यहीं फ्युश्जा है और इसके बाद जो है वो हमारे जहां से दूसरी जगा से हमने इस्ट्रेट लाइट के लिए supply ली है वो हमारी इस combination सुच में आ रही है और इसके उपर जो हमारा है वो इस्ट्रेट का टाइमर लगा हुआ है यह देखें क्या है यह टाइमर जो है लाइट को च्छेक करना होता है तो इसे मैनवाली ओन कर लेते हैं उसके बाद इसको ौफ कर देते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सस्क्राइब भी कर लें क्योंकि हम इसी प्रकार लेक्सिकल मेंटेनेंस पर प्रैक्टिकल वीडियो लाते रहेंगे जो आपके लिए बहुत काम आ सकती है